netflix पर 10 सबसे डरावनी फिल्में। ये फिल्में देख आप भी डर जाएंगे। इन movies में दिखेंगे horror सीन। जानिए कौन कौन सी है ये horror movies. Hello friends, Manvi की नई सोच नई पहल में आपका स्वागत है। आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जिन्हें horror movies देखना बेहद पसंद होगा। वैसे तो ओटीटी प्लेटफॉर्म में आपको बहुत सी hollywood और bollywood movies मिल जाएंगी जिन्हें आप देख सकते हैं, लेकिन आज हम आपको netflix में top 10 horror movies बताएंगे जिन्हें देखकर आप एंजॉय कर सकते हैं। इससे पहले कि हम आपको इन movies की जानकारी दें, आप जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दें ताकि हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंच सके। The pope's exorcist ये एक hollywood horror movie है। इस फिल्म में एक पुजारी का विस्तृत चित्र दिखाया गया है जिसने अपने जीवन काल में एक लाख से अधिक भूत प्रेत भगाने का काम किया है। वेटिकन के मुख्य ओझा फादर गैब्रियल अमोर्थ शैतान और उन राक्षसों से लड़ते हैं जो निर्दोष लोग हैं। दूसरी movie है theinvitation. इस movie में अपने चचेरे भाई की शानदार अंग्रेजी फिल्म शादी का निमंत्रण जीवन के लिए ही खतरा बन जाता है जब वे एक अंधेरे और विकृत पारिवारिक रहस्य को उजागर करती है। तीसरी movie है ब्लड रेड स्काई। ये फिल्म 2021 में रिलीज हुई। इस movie में आतंकवादियों का एक समूह रात भर की ट्रांसअटलांटिक उड़ान का अपहरण कर लेता है तो एक रहस्यमय रूप से बीमार महिला को अपने युवा बेटे की रक्षा के लिए एक राक्षसी रहस्य उजागर करना पड़ता है। वहीं चौथी फिल्म बुलबुल है। इस हिंदी फिल्म में एक गांव में पुरुषों की अलौकिक हत्याओं की पृष्ठभूमि में एक बालिका वधू अपने घर पर शासन करने वाली एक रहस्यमय महिला बन जाती है क्योंकि वो एक दर्दनाक अतीत को छुपाती है। हमारी पांचवी movie है Stree, जो 2018 में रिलीज हुई। चंदेरी के ग्रामीण लगातार डर में रहते हैं क्योंकि एक महिला स्त्री की आत्मा त्योहारों के दौरान रात में पुरुषों पर हमला करती है। एक लड़का विकी रहस्य को उजागर करना चाहता है। छठी movie है IT, जो 2017 में रिलीज हुई। स्टीफन किंग के इसी नाम के उपन्यास पर आधारित IT आपको सर्कस के जोकरों के घातक भय में छोड़ सकता है। डेयरी मेन में 1980 के दशक के अंत में बच्चे गायब होने लगते हैं। आकार बदलने वाले राक्षस पेनीवाइज the clown बच्चों के जीवन में आतंक मचाता दिखता है। सातवीं movie है gerald's game, जो 2017 में रिलीज हुई। स्टीफन किंग के उपन्यास पर आधारित एक और फिल्म। इस फिल्म में एक महिला फोरप्ले के दौरान गलती से अपने पति की हत्या कर देती है। बिस्तर पर हथकड़ी लगी होने के कारण वो जल्द ही बेहोश हो जाती है और उसके बाद डरावनी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। आठवीं movie है ओइजा ओरिजिन ऑफ इविल। इस अंग्रेजी फिल्म में एक विधवा और उसकी दो बेटियां लोगों को जीवन में आगे बढ़ने में मदद करने के लिए ओइजा बोर्ड का उपयोग करती है। वे एक आत्मा के साथ बातचीत करते हैं, लेकिन इस तथ्य को नहीं जानते कि इसने सबसे छोटी बेटी को अपने वश में कर लिया है। 2014 में रिलीज हुई ओइजा एक अलौकिक horror movie है। इस movie में एक लड़की डेबी को ओइजा बोर्ड के साथ खेलने के बाद मृतावस्था में गिरते हुए दिखाई दिया है। उसके दोस्त लाइन ने बोर्ड का उपयोग करके उसके साथ संवाद करने का फैसला किया, लेकिन वो एक बुरी आत्मा से संपर्क करती है।
लास्ट movie है themist, जो 2007 में रिलीज हुई। एक पिता पुत्र की जोड़ी एक शक्तिशाली तूफान के बाद अन्य शहरवासियों के साथ एक सुपरमार्केट में फंस गई है। अचानक एक घनी धुंध पूरे शहर को घेर लेती है, जो खून के प्यासे प्राणियों को अपने साथ ले आती है और अपने रास्ते में आने वाले किसी भी व्यक्ति को खा जाती है। इस तरह आप ये 10 horror movies netflix में देख सकते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट कर जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दें।